हेलो फ्रेंस दिस इस मी गार्ग और आप देख रहे हैं श्रिष्ट भारत उम्र बहत्तर लेकिन एकदम मौडन हम बात कर रहे हैं सेवेंटीज और एटीज के दशक की सुपरस्टार जीनत अमान की जीनत टेलेंटेट तो थी ही लेकिन अपनी खूबसरती और बोल्डनेस की व एक स्टेटमेंट दे कर जीनत ने हाली में कहा कि हर किसी को शादी से पहले लिविन में जरूर रहना चाहिए जीनत अमान ने हाली में सोशल मीडिया पर एक पोस्ट शेर की जिसमें लिखा था हर किसी को शादी से पहले लिविन में जरूर रहना चाहिए जीनत की ये में जीनत ने ये बोल्ड जवाब दे डाला वैसे जीनत बहत्तर की है पर अपनी अच्छी परस्नल्टी के कारण आज भी लाखों लोगों के दिलों पर राज करती है जीनत अपने जवानी के दिनों में अपनी परस्नल्ल लाइफ को लेकर काफी सुर्खियों में रहा करती थी इन्होंने डॉन, सत्यम, शिवम, सुंदरम, धर्मवीर और लावारिस जैसे कई फिल्मों में काम किया लेकिन आज कल वो सोशल मीडिया पर भी काफी एक्टिव रहती है सोशल कि वो आज भी उतनी ही बोल्ट और खुली सोच वाली है जितने की वो पहले हुआ करती थी जीनत की ये सला ना सरिफ आम जंता के लिए है बलकि अपने बेटे के लिए भी है पर अब सवाल ये है कि जीनत ने ऐसा कहा क्यों तो ये आपको बता दे कि जीनत हम लोगों से कहीं जादा ओपन माइंड़ है उनका कहना है कि शादी एक ऐसा बंदन है जिसमें दो परिवार involved होते हैं लेकिन जिसको साथ रहना है उसका ये जानना बहुत जरूरी है कि क्या दोनों एक दूसरे के साथ comfortable है या नहीं इसके लिए live in जरूरी है जीनत आगे कहते हैं कि क्या आप इसके लिए तयार है कि आपको किसी के साथ bathroom share करना है अपना room share करना है क्या आप एक दूसर कर पाते हैं या नहीं और सबसे में चीज एक दूसरे के टेंप्रामेंट को जहिलने के लिए तैयार है या नहीं यह सब कुछ आपको लिविन में रहने के बाद ही पता चलेगा हाला कि भारत में शादी से पहले एक साथ रहने को पाप समझते हैं पर फिर वही बात आ कि समाज बहुत सी चीजों को पाप समझती है लेकिन जीनत की सोच समाज से बिलकुल अलग है इसी लिए जीनत का ये पोस्ट जम कर वाइरल हो रहा है बागी ऐसे ही लेटस न्यूस से अपडेटेट रहने के लिए सब्सक्राइब करें श्रेष्ट भारत को श्रेष्ट भारत पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दमाएं और देखते रहें श्रेष्ट भारत